नमस्कार, आप देख रहे हैं डॉक्टर स्पेशल, मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। आज हम आपके सामने एक ऐसी बीमारी लेकर आए हैं जिसको समझना और समझाना बेहद जरूरी हो जाता है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं वस्कुलर डिजीज के बारे में, जो कि साइलेंट किलर है। जी हाँ, ये एक ऐसा किलर है आपको पता भी नहीं लगेगा और कब आपको मौत के आगोश में ये सुला देगा। इस मुद्दे पर ज्यादा चर्चा करने के लिए, ज्यादा जानकारी के साथ हमारे साथ Dr. Lawish Agarwal जी जुड़ गए हैं, जो कि Noida Fortis hospital में as an consultant vascular surgeon है। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका।
नमस्कार।
सर, जिस तरीके से ये डिजीज जो है वस्कुलर डिजीज है, लगातार बढ़ती जा रही है और ऐसे में सबसे पहले ये देखा जाता है कि सिम्टम्स आते भी हैं लोगों को, पर लोग समझ नहीं पाते हैं। सबसे पहले आप हमारे दर्शकों को ये समझाइए कि आखिरकार ये वस्कुलर डिजीज है क्या?
देखिए, वैस्कुलर डिसीज़ एक ऐसी बीमारी है जो कि हमारे शरीर में जो ब्लड वेसल्स होती हैं उसके रिलेटेड जो जो भी डिसीज़ होते हैं उसको वैस्कुलर डिसीज़ बोला जाता है।
जी। हम्म। जी।
हमारे शरीर में तीन टाइप्स की ब्लड वेसल्स होती हैं, आर्टरी, वेन और कैपिलरी।
हम्म। हम्म।
आर्टरी जो होती है वो ऑक्सीजनेटेड, जो ऑक्सीजन रिच ब्लड होता है उसको हार्ट से डिफरेंट ऑर्गन्स में लेकर जाती हैं। वेन्स जो हैं वो ब्लड को डिफरेंट ऑर्गन्स से हार्ट की तरफ लेके जाती हैं और कैपिलरी जो होती हैं वो एक ब्रिज होती हैं जो आर्टरी और वेन्स को को जोड़ती हैं।
जी।
इनकी जो बीमारियां होती हैं, इनके रिलेटेड जो बीमारियां होती हैं उसको वैस्कुलर डिसीज़ बोला जाता है।
हम्म। हम्म।
वैस्कुलर डिसीज़ अब ये होती क्यों है? इसके अंदर ये जो ये जो धमनियाँ होती हैं इनके अंदर कैल्शियम और कोलेस्ट्रॉल जो जमा हो जाता है उसकी वजह से जो उसका जो ब्लड ले जाने की जो शक्ति होती है वो धीरे धीरे कम होती जाती है और पेशेंट्स को फिर ये बीमारियां शुरू हो जाती हैं। ये वैस्कुलर डिसीज़ पूरा एक एक स्पेक्ट्रम ऑफ वैस्कुलर डिसीज़ होता है।
जी, जिस तरीके से आपने बताया, ऐसे में धमनियों में यानी कि नसों में कोलेस्ट्रॉल जम जाता है। आपने सुना होगा आमतौर पर कि हार्ट अटैक होता है कोलेस्ट्रॉल की वजह से, लेकिन लेग अटैक भी होता है। इसके बारे में हम डॉक्टर साहब से पूछेंगे। लेकिन सबसे एक महत्व जो महत्वपूर्ण सवाल है वो ये है कि वस्कुलर डिजीज के कोई टाइप्स भी होते हैं क्या?
जी हाँ, वैसे तो वैस्कुलर डिसीज़ के टाइप जैसे जो जैसे मैंने बोला कि आर्टरी, वेन और जो जो वैस्कुलर डिसीज आर्टरी से होते हैं उनको आर्टेरियल डिसीजेस कहते हैं, जो वेन्स की वजह से होते हैं उनको वीनस डिसीजेस कहते हैं, और जो दोनों के जो मिलने से जो बीमारियां होती हैं उनको आर्टेरियो वीनस मेलफॉर्मेशन बोला जाता है।
हम्म। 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 जी। हम्म।
तो इसी का स्पेक्ट्रम है कि कि कौन सी बीमारियां आर्टरी से रिलेटेड हैं, कौन सी वेन से हैं और कौन सी दोनों से मिलकर हैं। तो ये बहुत बड़ा स्पेक्ट्रम ऑफ डिसीजेज है जो कि अधिकतर लोगों को इसके बारे में जानकारी ही नहीं है।
बिल्कुल, ऐसी कई बीमारी होती है डॉक्टर साहब जिसके बारे में लोगों को आमतौर पर जानकारी नहीं होती है। जिस तरीके से ये वैस्कुलर डिजीज है, ऐसे में हार्ट से रिलेटेड होते हुए ये इनकी जो नसें पैरों में जाती हैं और पैर में ब्लॉकेज हो जाता है। तो आखिरकार इसके सिम्टम्स, मुख्य सिम्टम्स क्या रहते हैं? क्योंकि कोई भी बीमारी होती है उसके सिम्टम्स जानना दर्शकों को और सभी लोगों को बहुत जरूरी हो जाता है। अगर आपको सिम्टम्स पहले से पता रहेंगे तो आप डॉक्टर साहब के पास आ पाएंगे, उनसे बातचीत कर पाएंगे, उनको अपनी बीमारी बता पाएंगे। तो ऐसे में डॉक्टर साहब सिम्टम्स वास्कुलर डिजीज के रहते क्या हैं आखिर?
जी हाँ, ये सिम्टम्स जैसे मैंने आपको अभी बताया, इट इट डिपेंड्स कि कौन सी आर्टरी या वेन अफेक्टेड है।
हम्म।
जैसे कि अगर हम देखते हैं हमारी जो ब्रेन में जो आर्टरी जो ब्लड सप्लाई करती है, तो अगर उसमें रुकावट आ जाती है तो उसके अंदर पेशेंट को एकदम ब्लाइंडनेस और स्ट्रोक तक हो सकता है, जिसको कि हम सेरिब्रोवैस्कुलर डिसीज कहते हैं।
हम्म। जी। हम्म।
जैसे कि लोगों को पता है कि हार्ट के अंदर, हार्ट की नस के अंदर ब्लॉकेज आ गया तो हार्ट अटैक हो जाता है।
जी।
ऐसी हमारे अगर किडनी वाली जो नस जो किडनी को ब्लड सप्लाई करती है उसमें अगर रुकावट आ जाए तो पेशेंट को किडनी फेलियर तक हो सकता है।
हम्म। जी।
अगर हमारी जो आंतें जो जिससे कि हम खाना पचाते हैं उसमें रुकावट आ जाए तो पेशेंट को टिपिकल सिम्टम्स आता है कि खाना खाने के बाद उसको पेट में दर्द होता है, तो इसको हम इंटेस्टिनल एंजाइना का हमने नाम दिया हुआ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर यही चीज़ अगर हमारी पैरों में खून सप्लाई अगर कम जाती है तो हम उसको पेरिफेरल आर्टेरियल डिसीज या लेग अटैक बोल देते हैं।
हम्म।
इसके अंदर पेशेंट को टिपिकल सिम्टम्स होता है जिसको कि हम इंटरमिटेंट क्लाउडिकेशन कहते हैं।
जी।
इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है कि पेशेंट कुछ दूर चलने के बाद उसको पैरों में दर्द उठेगा, चाहे वो जांघ में हो या नीचे पसलियों में हो या पैरों में दर्द उठेगा, वो थोड़ी देर वेट करेगा, दर्द ख़त्म होगा, फिर वो दोबारा चलेगा।
हम्म। जी। जी। हम्म।
इसको हम इंटरमिटेंट क्लाउडिकेशन कहते हैं। दूसरा आता है रेस्ट पेन।
हम्म।
रेस्ट पेन वो होता है कि जब बीमारी ज़्यादा बढ़ जाती है, पेशेंट को रात को सोते सोते ही दर्द होने लगता है, वो पैरों को लटकाता है, बेड के नीचे लटकाता है, तब उसको आराम मिलता है।
जी। हम्म।
ये इसको हम रेस्ट पेन कहते हैं। कभी-कभी पेशेंट को पैरों में झंझनाहट महसूस होती है, पैरों में नीलापन आने लगता है, पैर ठंडे पड़ जाते हैं, पैरों में घाव हो जाते हैं जिसको कि हम गैंग्रीन या अल्सर कहते हैं।
जी। हम्म। जी। हम्म।
और कई कई पेशेंट तो हमने ऐसे देखे हैं कि जो दो तीन, दो दो तीन तीन महीने तक पैरों में घाव होता रहता है, वो भरता नहीं है।
हम्म।
ये कुछ ऐसे सिम्टम्स हैं जो कि पेशेंट अगर इनको पहले पहचान ले तो हमारे पास आकर हम उसका सही वो ट्रीटमेंट उसको कर सकते हैं।
हम्म। बिल्कुल, जिस तरीके से आपने बताया कि अ, पैरों में दिक्कतें आना शुरू हो जाती हैं, स्पॉट आना शुरू हो जाते हैं, तो आखिरकार ये बीमारी पैदा होती है, चलिए ठीक है, शरीर में आपके आ जाती है, लेकिन किस वजह से आती है कि कोलेस्ट्रॉल पहले हम सुनते थे कि हमेशा हार्ट की नसों में जमता है, अब ये कोलेस्ट्रॉल पैर की नसों तक पहुंच गया है, तो आखिरकार वजह क्या है? ऐसी हमारी जो दिनचर्या होती है उसमें क्या सुधार किया जाना चाहिए जिसकी वजह से ऐसी बीमारी ना हो?
देखिए, बात यह है कि ऐसा नहीं है कि कोलेस्ट्रॉल पैरों में पहुंच गया है, कोलेस्ट्रॉल शरीर में कहीं भी कभी भी जमा हो सकता है।
हम्म। जी।
ये एक हिडन वेस्कुलर डिसीजेज एक अभी तक हिडन बीमारी है जो लोगों को इसके बारे में पता ही नहीं है।
हम्म।
ये क्यों होता है, जैसे इसके लिए कई सारी चीज़ें देखी गई हैं कि ये क्यों लोगों में कॉमन होता है। पहली बात, एज जिनकी लोगों की 50 ईयर से ज़्यादा है, जो पेशेंट जो पेशेंट स्मोकिंग करते हैं, जिनका कोलेस्ट्रॉल हाई होता है, जिनको हाइपरटेंशन की बीमारी होती है, डायबिटिक होते हैं वो, और जिन पेशेंट्स को पहले अगर फैमिली में वैस्कुलर डिसीज़ की प्रॉब्लम है उसमें भी ये चीज़ें बहुत ज़्यादा कॉमन होती हैं।
हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म।
अगर किसी पेशेंट को हाइपरटेंशन और डायबिटीज़ एक साथ हैं तो वो ज़्यादा प्रोन है वैस्कुलर डिसीज़ होने के लिए एज़ कंपेयर टू अगर उनको सिंगल ही परेशानी है तो।
जी। हम्म। तो आखिरकार ऐसे सिम्टम्स आपको जब दिखने लग जाएं, आपको समस्या आपकी ज़्यादा बढ़ रही है और घर पर उसका सॉल्यूशन नहीं हो पाएगा आमतौर पर, क्योंकि डिजीज़ ही ऐसी है, साइलेंट किलर है सर ये। तो ऐसे में ऐसी नौबत कब आ जाए कि जब एक डॉक्टर से कंसल्ट हमको करना पड़ जाए, ऐसे क्या सिम्टम्स हैं?
इंटरमिटेंट क्लाउडिकेशन, अगर पेशेंट को कुछ दूर चलने पर अगर पेन, जैसे पेशेंट टिपिकल हमको बताते हैं कि साहब मैं 200-300 मीटर चलता हूँ, पैरों में दर्द होता है, मैं थोड़ा इंतज़ार करता हूँ, अगर ये पेशेंट को सिम्टम्स आ रहे हैं, पैर एकदम एकदम पैरों में दर्द, तेज दर्द उठ आया है और सूजन हो गई है, और अगर उसको खाना खाने के बाद पेट में दर्द उठता है या उसको एक तरफ का लकवा वो है मार गया है या उसकी आंखों में धुंधलापन है और अगर किडनी की भी परेशानी है, तो ये कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो उसको हमको आके एक बार कंसल्ट कर लेना चाहिए, जिससे कि हम उनका ये डाउट क्लियर कर दें।
हम्म। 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 जी। हम्म। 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 जी। हम्म। हम्म।
अलग-अलग टेस्ट होते हैं इसके लिए, उससे हम इनका हम ये बीमारी को पहले पता कर सकते हैं।
हम्म। बिल्कुल। तो जिस तरीके से आपने सुना, क्योंकि हम आप तक यही इंफॉर्मेशन पहुंचाने के लिए आज हमने अपने डॉक्टर स्पेशल में खास मेहमान हमारे साथ जुड़े हुए हैं, आप तक सभी जानकारी पहुंचा रहे हैं। ये बहुत अहम हो जाता है। हर किसी को ये पता है कि आखिरकार हार्ट अटैक क्यों होता है, किस तरीके से होता है, स्ट्रोक किस तरीके से होता है, लेकिन ये जो डिजीज है वस्कुलर डिजीज, ये एक ऐसी डिजीज बन चुकी है, ऐसी बीमारी बन चुकी है जहां पर आमतौर पर लोगों को पता ही नहीं होता है कि इसके सिम्टम्स आना शुरू हो जाते हैं, लोग समझ ही नहीं पाते और लेग अटैक हो जाता है और कहीं ना कहीं ये आपकी मौत का कारण बन जाती है। कोलेस्ट्रॉल जमा होता है, ऐसे में उस कोलेस्ट्रॉल को कम किया जा सकता है अपनी जो हैबिट्स हैं उसमें बदलाव करके। डॉक्टर साहब, आप जिस तरीके से अभी पूरी जानकारी पहुंचा रहे हैं हमारे दर्शकों तक, क्योंकि ये बहुत अहम जानकारी हो जाती है, जिस तरीके से आपने कहा भी अभी कि आमतौर पर लोगों को पता ही नहीं होता है। चलिए, आपने सब चीजें बताई, लेकिन अब इसका निदान क्या है, इसका सॉल्यूशन क्या है, इसका ट्रीटमेंट क्या है?
इसका देखिए ट्रीटमेंट, पहले तो सबसे पहला ट्रीटमेंट लाइफस्टाइल चेंज होता है।
हम्म।
उसमें हम लोग पेशेंट को एडवाइस करते हैं कि वो कम से कम डेली अपना रूटीन एक्सरसाइज करे, कम से कम 3 टू 4 किलोमीटर वॉकिंग करे। अपने अगर जिसको डायबिटीज़ है वो डायबिटीज़ अंडर कंट्रोल रखे, हाइपरटेंशन कंट्रोल रखे और स्मोकिंग को बिल्कुल क्विट स्मोकिंग।
हम्म।
Both active and passive, because smoking smoking एक बहुत इंपॉर्टेंट रिस्क फैक्टर होता है पेरिफेरल वैस्कुलर डिसीज़ का।
जी।
और अगर किसी को घर में ये प्रॉब्लम है तो वो पहले से आके हमसे कंसल्ट करे।
हम्म।
एक तो और कोलेस्ट्रॉल अपना कम करना है आपको, डाइट मॉडिफिकेशन करनी है। अब आते हैं, ये तो मेडिकल, ये तो हमारा लाइफ स्टाइल चेंज हो गया। दूसरा आता है मेडिकल मैनेजमेंट।
जी।
सारे वैस्कुलर डिसीजेज में डाउट क्लियर कर दूं, सब में सर्जरी की ज़रूरत नहीं होती है। बहुत सारे वैस्कुलर डिसीज ऐसे होते हैं जो हम मेडिसिन से भी ट्रीट कर सकते हैं।
हम्म।
उसके लिए हम खून पतला करने की मेडिसिन देते हैं और बाकी और भी मेडिसिन होती हैं जो कि इफ़ेक्टिव काफ़ी एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं।
हम्म। जी। हम्म।
तीसरा आता है सर्जिकल मैनेजमेंट।
जी।
आपने देखा होगा आज से 20-25 साल पहले वैस्कुलर डिसीजेज का एक ही ट्रीटमेंट होता था कि बाईपास सर्जरी, तो उसमें पेशेंट की मॉर्बिडिटी, पेशेंट को कई दिन तक अस्पताल में रहना पड़ता था, इन्फेक्शन का रिस्क है, बहुत सारी प्रॉब्लम होती थी।
जी, जी। हम्म। हम्म।
लेकिन अब आजकल नई टेक्निक आई है जिसको कि हम एंडोवैस्कुलर प्रोसीजर्स या मिनिमली इन्वेजिव प्रोसीजर्स कहते हैं।
हम्म। जी।
उसमें हम एक निडल होल के के जस्ट बराबर होल कर कर हम पूरी, जैसे हार्ट में एंजियोप्लास्टी होती है, स्टेंटिंग हार्ट में करी जाती है, वैसे ही हम पैरों की या हाथों की नसों में दोनों स्टेंटिंग और बैलूनिंग एक साथ भी हम लोग कर सकते हैं।
जी। हम्म। हम्म।
हमारे नई नई टेक्निक्स हैं, बैलून भी हमारे चार सेंटीमीटर से कम से कम पच्चीस सेंटीमीटर तक के जो है लंबे बैलून होते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये आजकल नई एडवांसेज आई हैं जिसमें कि पेशेंट को हॉस्पिटल में भी कम रुकने की ज़रूरत है, सेम डे तक वो है डिस्चार्ज हो सकता है, उसका कॉस्टिंग भी थोड़ी कम आती है और उसको परेशानी भी कम होती है।
हम्म। जी। हम्म।
तो और प्लस एक और आजकल नया वो है वो ये प्रोसीजर हाइब्रिड प्रोसीजर जिसको हम कहते हैं, उसमें हम ओपन सर्जरी और एंडोवैस्कुलर जो मिनिमली इन्वेजिव सर्जरी है वो हम एक साथ करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो
बिल्कुल, जिस तरीके से आपने बताया, ऐसे में ये हमारे दर्शकों तक एक अहम जानकारी पहुंच रही है। आपने हमेशा सुना होगा कि बलून स्टंट यानी कि छल्ला जो दिलों की नसों में डाला जाता है, वो अब पैर की नस में भी डाला जा रहा है। तो आप खुद सोचिए कि ये जो बीमारी है, वैस्कुलर डिजीज है, ये कितनी खतरनाक है। लेकिन डॉक्टर साहब, जिस तरीके से एक हार्ट का जब ऑपरेशन होता है तो उसमें कई साइड इफेक्ट्स रहते हैं, आगे आने वाली जिंदगी में बहुत चीज़ें आपको देख के और संभल के चलनी पड़ती हैं। तो जब आपका लेग में इस तरीके का बैलून डाला जाता है तो वही साइड इफेक्ट्स, वही सावधानी बरतनी होती है क्या?
जी हाँ, वही सावधानी बरतनी होती है। जैसे हार्ट अटैक जब होता है तो तो हम पेशेंट्स को बोलते हैं कि स्मोकिंग वगैरह बिल्कुल क्विट कर दीजिए, डायबिटीज़ कंट्रोल करिए।
जी।
सेम फैक्टर्स यहाँ पर भी लागू होते हैं। और ये भी देखा गया है कि अगर बैलूनिंग और स्टेंटिंग करने के बाद अगर पेशेंट ध्यान नहीं रखता है, मेडिसिन टाइम से नहीं लेता है, तो उसको ये परेशानी दोबारा हो सकती है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल डॉक्टर साहब, जिस तरीके से आपने बताया, ऐसे में जनरली हम ये भी सुनते हैं कि वेरिकोज वेन का आजकल बड़ा नाम लिया जा रहा है, बड़ी परेशानी लोगों के सामने आ रही है, तो हमारे दर्शकों तक आप ये जानकारी जरूर पहुंचाएं कि आखिरकार ये वेरिकोज वेन है क्या?
देखिए, वेरिकोज वेन एक वेन से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है।
हम्म।
जैसे कि अभी मैंने आपको बताया कि वेन्स के अंदर वेन्स वो होती हैं जो पैर के ब्लड को हार्ट की तरफ लेके जाती हैं, और भगवान ने ऐसा सिस्टम बनाया है कि खाली एक, एक डायरेक्शन में ही ब्लड फ्लो होता है, नीचे से ऊपर।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
और हमारे इस, इस ब्लड फ्लो को रिवर्स रोकने के लिए हमारे शरीर में वॉल्व्स होते हैं।
हम्म।
वेरिकोज वेन के अंदर क्या होता है कि वॉल्व्स हमारे ये जो है ये डिफेक्टिव हो जाते हैं, तो ब्लड जो है ऊपर भी जाता है और वो रिवर्स भी लौटकर पैरों में आता है।
हम्म। हम्म।
जब वही चीज़ पैरों में लौट के आती है तो हमारी पैरों की जो वेन्स हैं वो फूलने लगती हैं, वो काफ़ी टॉर्चुरस हो जाती हैं और पेशेंट को heaviness in the legs, night cramps, skin discoloration, कालापन जिसको कि हम कहते हैं, पैरों में अल्सर्स, भारीपन और पैरों में सूजन, ये टिपिकल सिम्टम्स उसको आने स्टार्ट हो जाते हैं वेरिकोज वेन के अंदर।
जी। हम्म। hmm. जी। जी। हम्म।
और वेरिकोज वेन जनरली हमने देखते हैं कि फीमेल्स में ज़्यादा कॉमन होता है, जो हैवी वेट वाले पेशेंट्स जो लोग होते हैं उसमें ज़्यादा कॉमन होता है, जो लॉन्ग स्टैंडिंग जिनका वर्क लॉन्ग स्टैंडिंग का है उसमें ज़्यादा कॉमन होता है।
जी। हम्म।
और ये आजकल हेरिडिटरी भी होती है प्रॉब्लम कि अगर माँ बाप को अगर ये प्रॉब्लम है तो बच्चों में भी होने का ज़्यादा चांस वेरिकोज वेन का रहता है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, लेकिन एक मुख्य सवाल इसमें ये भी बन जाता है, अब ये बीमारी आपको हो चुकी है, ऐसे में इसका ट्रीटमेंट ऑपरेशन, सर्जरी है या फिर मेडिसिन से इसको ट्रीटमेंट इसका किया जा सकता है?
जी हाँ, जी हाँ, आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा। ये initial stages of varicose vein हम मेडिकल मैनेजमेंट से, से, से हम लोग ट्रीट करते हैं, लेकिन जब वाल्व्स ख़राब हो जाता है और बहुत लेटर स्टेज में जब, जब नसें चमकने लगती हैं तो हम फिर इसमें दो टाइप की ऑपरेशंस होते हैं।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
एक तो जो हम जो कन्वेंशनल जो चीरा लग के सर्जरी कहते हैं वो होती है।
हम्म।
आजकल नई नई टेक्निक आ गई हैं जिसको कि मिनिमली इन्वेजिव प्रोसीजर्स कहते हैं, जिसमें कि पेशेंट सेम डे एडमिट होकर रात तक डिस्चार्ज हो जाता है और इसके रिजल्ट्स भी अच्छे हैं, पेशेंट का सेटिस्फेक्शन लेवल बहुत अच्छा है, पेशेंट को आराम मिल जाता है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म, बिल्कुल। ऐसे में नेफ्रोलॉजी में जो वास्कुलर सर्जन होते हैं उनका रोल क्या रहता है?
जी, ये भी बहुत अच्छा वो सवाल है। इसके अंदर नेफ्रोलॉजी जो किडनी से रिलेटेड जो प्रॉब्लम होती हैं वो नेफ्रोलॉजिस्ट ट्रीट करते हैं।
हम्म।
जो नेफ्रोलॉजिस्ट के जो किडनी वाले पेशेंट होते हैं उसमें से कुछ पेशेंट्स को डायलिसिस के लिए ज़रूरत पड़ती है, तो डायलिसिस हम जनरली फिस्टुला से होती है।
हम्म। जी।
तो एज अ वैस्कुलर सर्जन हम जो फिस्टुलाज होते हैं वो भी बनाते हैं और अलग-अलग टाइप के जो है फिस्टुला बनते हैं जिसको कि हम बेसिलिक वेन ट्रांसपोजिशन कहते हैं।
हम्म।
आर्टिफिशियल ग्राफ्ट भी हम लोग लगाते हैं डायलिसिस के लिए।
हम्म। जी।
और जैसा कि आप लोग देखते होंगे कि पेशेंट को यहाँ पे गले में नली डली हुई है डायलिसिस के लिए, जिसको कि हम परमाकैथ और एचडी कैथेटर कहते हैं।
हम्म।
वैस्कुलर सर्जन वो भी परमाकैथ और एचडी कैथेटर भी जो है डालते हैं।
हम्म। हम्म।
और कभी-कभी नसों में, जो छाती की नसों में भी ब्लॉकेज आ जाता है, वैस्कुलर सर्जन उसमें उसके अंदर भी एंजियोप्लास्टी और स्टेंटिंग करके उस उसका रास्ता बनाते हैं।
हम्म। बिल्कुल डॉक्टर साहब, ऐसे में ये बीमारी घातक तो है ही, ठीक है, ऐसे में इसका समाधान आपने बता दिया, लेकिन हमने एक इसमें ये भी चीज सुनी है कि ट्रिपल ए काफी महत्वपूर्ण रोल प्ले करता है इसमें, तो आखिरकार ट्रिपल ए क्या है, ये हमारे दर्शकों को आप जरूर बताएं।
जी। जी हाँ। जी हाँ। जी हाँ, ये ये ट्रिपल ए हमारी जो इसका पूरा full form abdominal aortic aneurysm होता है। हमारी जो मेन जो खून की नस जो हार्ट से निकलती है, जो पूरे शरीर में जो ब्लड सप्लाई देती है, उसकी अगर बैलूनिंग, उसका एबनॉर्मल अगर वो फूल जाती है तो हम उसको एब्डोमिनल एओर्टिक एन्यूरिज्म कहते हैं।
जी।
और इसमें फटने का रिस्क सबसे ज़्यादा रहता है।
हम्म।
अगर ये फट जाता है तो पेशेंट का का बचना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो अगर इसको हम पहले से ही पता लगा लें, जो कि हम अल्ट्रासाउंड या सीटी स्कैन से पता लगा सकते हैं, तो इसमें भी हम एंडोवैस्कुलर या मिनिमली इन्वेजिव प्रोसीजर्स करके हम इसको ट्रीट कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये बिल्कुल ट्रीटेबल कंडीशन है और इसके रिजल्ट्स भी भी अच्छे हैं।
हम्म।
आजकल नई नई एडवांसेस आते जा रहे हैं, हम इसको ट्रीट कर सकते हैं।
बिल्कुल, तो जिस तरीके से आपने सुना कि इसमें ट्रीटमेंट तो हो सकता है, ट्रीटमेंट है, लेकिन ट्रीटमेंट की आखिरकार कॉस्ट क्या होती है? क्योंकि हमेशा हम ये सुनते हैं कि जब भी आप हॉस्पिटल में जाते हैं तो लाखों का बिल बन जाता है। तो डॉक्टर साहब, ये हकीकत है क्या कि इस डिजीज में लाखों का बिल बनता है?
जी हाँ, थोड़ा इसके ये थोड़ा जो मिनिमली इन्वेजिव जो प्रोसीजर्स हैं ये थोड़े कॉस्टली पड़ जाते हैं। अराउंड एंजियोप्लास्टी की जैसे अगर हम ओवरऑल कॉस्ट लें तो अप्रॉक्सीमेटली अराउंड 1.5 के लैक्स के आसपास आती है, लेकिन इट डिपेंड्स कि हम उसमें कितने बैलून और कितने स्टेंट यूज कर रहे हैं, तो उसी हिसाब से इसकी कॉस्टिंग इंक्रीज हो जाती है।
हम्म। हम्म।
लेकिन ओवरऑल इतने में जनरली हो जाता है।
हम्म।
लेकिन जो एब्डोमिनल एओर्टिक एन्यूरिज्म का जो स्टेंट की कॉस्ट है वो थोड़ी कॉस्टली पड़ता है। उसका एक जो स्टेंट आता है वही 4.5 टू 5 लैक्स के आसपास का आता है, जो कि हम बाहर से इंपोर्ट करवाते हैं, इंडिया में मैन्युफैक्चर नहीं होता है।
जी। हम्म। हम्म। बिल्कुल, ऐसे में कोई रिस्क फैक्टर, एज फैक्टर इसमें रोल प्ले करता है कि इतनी एज के लोगों को ही ये बीमारी होगी? क्योंकि हमेशा देखा गया है कि हार्ट अटैक भी आजकल 40 से 45 उम्र के लोगों को हो रहा है, तो इस बीमारी में कोई एज रोल प्ले करती है?
जी हाँ, जनरली ये ओल्ड एज जो मोर देन 50 या या 60 इयर्स के ऊपर के जो जो पर्सन्स होते हैं और जिनको मल्टीपल कोमॉर्बिडिटीज जैसे कि डायबिटिक, हाइपरटेंशन, स्मोकिंग वगैरह है, उसमें ये डिसीजेज ज़्यादा कॉमन वो है देखे जाते हैं।
हम्म। हम्म। ऐसे में आप हमारे दर्शकों को कोई ऐसी एक सलाह देना चाहें जिसकी वजह से ये बीमारी उनको ना हो?
देखिए, सलाह तो मैं एक ही दूंगा कि लाइफ स्टाइल चेंज, Regular exercise, stop smoking and keep walking.
बिल्कुल।
ये ये बहुत इम्पॉर्टेंट वो है लेसन कि ये हमको ज़रूर करना चाहिए।
तो जिस तरीके से आपने सुना, stop smoking, keep exercising, exercise करना बहुत ज़रूरी हो जाता है क्योंकि जिस तरीके की बीमारी है ऐसे में घातक अंजाम ये आपको दे सकती है। तो इसके लिए आपको क्या कुछ करना है वो डॉक्टर साहब ने बता दिया है, लेकिन फिर भी Newz World India की टीम की तरफ से हमेशा यही अपील रहेगी कि अपने आप को स्वस्थ रखें और ऐसे ही हम आगे भी आपके लिए नए नए डॉक्टर से आपकी मुलाकात कराएंगे जिससे आपके जो भी परेशानी है उसका समाधान हो पाए। और ऐसे में अगर आपको कोई भी आपके मन में सवाल है तो हमारे कमेंट बॉक्स में उसको जरूर लिखें। आने वाले डॉक्टर स्पेशल में हम आपके सवाल को डॉक्टर साहब से जरूर पूछेंगे। फिलहाल इस खास पेशकश में सिर्फ इतना ही। बने रहिए Newz World India के साथ। नमस्कार।